हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल Carewell pharma में। चलिए, तो यहाँ पर हमारी जो है pharmacognosy चल रही थी और यूनिट सेकंड हम यहाँ पर जो है देख रहे थे। तो आज की वीडियो में हम यहाँ पर लेकर आए हैं, ये हमारी लेक्चर सेकंड है और लास्ट लेक्चर भी आज, मतलब हम यूनिट सेकंड अपनी Cover करने वाले हैं और बहुत सारे टॉपिक हैं, तो आपका सारा कुछ Cover हो जाएगा और थोड़ी सी वीडियो लेंथी हो सकती है फ्रेंड, देख लेना क्योंकि सिलेबस जल्दी Cover करना है सारा कुछ। चलिए, तो जो हमारी यूनिट सेकंड थी इसका नाम था collection, cultivation, collection, processing and storage of drug of natural origin, यानी कि हमारे जो क्रूड ड्रग हैं उनकी हमको cultivation, collection, processing, storage सारा कुछ हमको पढ़ना था। तो इसको हम ऑलरेडी Cover कर चुके हैं। तो आपने अगर लेक्चर वन नहीं देखा हो तो उसको जाके आप जरूर जरूर देख लेना, जिसमें हमने ये वाले टॉपिक यहाँ से Cover किया था। फिर हमने फैक्टर इन्फ्लुएंस यानी कि affecting cultivation of medicinal plant, ये भी हमने Cover कर लिया था। अब आज की वीडियो में हम क्या क्या Cover करने वाले हैं इसको हम एक मिनट देख लेते हैं। तो हमारा जो पहला टॉपिक रहेगा वो हमारा रहेगा plant hormone and their application, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और लॉन्ग में शॉर्ट में हर तरफ ये पूछा जाता है। दूसरा हमारा यहाँ टॉपिक आता है polyploidy, फिर हमारा आता है mutation और hybridization. ये तीनों हमारे टॉपिक हैं जो हमको medicinal plant के रेफरेंस पे पढ़ने हैं, और भी मतलब होता है ह्यूमंस में भी होता है, लेकिन यहाँ पर हमको medicinal plant के रेफरेंस पे पढ़नी है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये हमारे कई बार टू में आ जाते हैं, कई बार एमसीक्यूज में आ जाते हैं, कई बार जो हमका लॉन्ग में भी आ जाते हैं, तो सभी के विषय में हम पढ़ेंगे। और एक हमारा लास्ट यहाँ टॉपिक रहता था जिसका नाम है Conservation of Medicinal Plant, तो इसको भी हम यहाँ पर बहुत अच्छे से Cover करने वाले हैं। चलिए तो फिर यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला हमारा टॉपिक जो है वो है plant hormone and their application. अब यहाँ पर हम बेसिकली सिंपल एक टर्म समझते हैं। लेट करो आप एक चीज़ बताओ कि जैसे हम लोग ह्यूमंस हैं, हम ह्यूमंस के बेस पे समझेंगे तो बहुत ज़्यादा हमारे लिए ईजी हो जाएगा। तो हम लोग क्या है, ह्यूमन है, तो हम लोग जीने के लिए यानी कि अपनी ग्रोथ वगैरह के लिए क्या क्या खाते हैं। सिंपल देखा जाए कोई कहेगा खाना खाना खाते हैं, एक्सटर्नल चीज़ें खाते हैं, न्यूट्रिएंट खाते हैं, बहुत कुछ मतलब खाते हैं। तो ये सब चीज़ें वो हैं जो हम बाहर से खा रहे हैं, दाल रोटी चावल। अब कुछ ऐसी चीज़ें भी तो होती हैं जो हमारी ह्यूमन बॉडी के अंदर बनती है, यानी कि कहाँ पे इनसाइड बनती है, इनसाइड the body, और जिसको हम क्या बोलते हैं अपने हार्मोन बोलते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर बोलते हैं, या और भी हम बहुत कुछ बोल सकते हैं। जैसे एग्जांपल देखो, इंसुलिन हमारा बन रहा है, बहुत ज़्यादा काम आ रहा है। बाकी बात करें डोपामिन फॉर्म हो रहा है। बाकी और भी चीज़ करें जैसे हमारा ग्लाइको ग्लाइकोलिसिस हमारे बॉडी के अंदर हो रही है, जिसके अंदर हमारा शुगर से ग्लूकोज बन रहा है, ग्लूकोज हमारी बॉडी में अंदर जा रहा है, सारा काम तो ग्लूकोज ही कर रहा है। तो ये सब चीज़ें क्या हमारी बॉडी के अंदर बन रही हैं, है ना फ्रेंड, बाहर से हम नहीं ले रहे हैं, ये चीज़ें हमारी बॉडी के अंदर बन रही हैं और हमारी बॉडी के अंदर हो गई, ये क्या कर रहे हैं, हमारी बॉडी के ग्रोथ में हेल्प कर रही है, सारे कुछ में हेल्प कर रही है। तो इसी तरह हमारे जो प्लांट्स होते हैं बाहर को, उनको जीने के लिए क्या क्या चाहिए, जैसे बाहर से सनलाइट चाहिए और सॉइल से हमारे वाटर चाहिए, न्यूट्रिएंट चाहिए, ये सारी चीज़ें चाहिए। लेकिन कुछ हमारे हार्मोन्स होते हैं जो हमारे प्लांट्स के अंदर भी फॉर्म होते हैं, और वही यहाँ पर हमको पढ़ना है प्लांट्स हार्मोन के बारे में। और ये हार्मोन क्या होते हैं, हमारे प्लांट्स के अंदर फॉर्म होते हैं और फिर उस प्लांट की ग्रोथ में हेल्प करते हैं। तो ये वाले जो टर्म्स है ये हमारे कहलाते हैं प्लांट्स हार्मोन, और उनके Applications क्या है, मतलब कहाँ कहाँ ये यूज होने वाले, कैसे कैसे काम करने वाले हैं, मतलब यहाँ पर हम फंक्शन बोल सकते हैं एक तरह से, तो उसको हम यहाँ पर जो है पढ़ने वाले हैं। ठीक है, सिंपल बात करें तो बेसिकली जो प्लांट्स हार्मोन है इसका जो यूज होता है वो हमारे प्लांट की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए होता है, इसलिए इसको जो है प्लांट ग्रोथ हार्मोन नाम से भी जाना जाता है। दूसरा इसको टर्म जानते हैं साइटोकेमिस्ट, फाइटो हार्मोन्स बोलो या साइटो हार्मोन्स बोलो, देख लो।
तो फाइटो हार्मोन जो होते हैं इसको इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये वाले वर्ड का मतलब क्या होता है, प्लांट, और हार्मोन का मतलब हार्मोन, ठीक है, साइटो हार्मोन्स बोलते हैं इसको। फिर तीसरी हमारी आती है ग्रोथ बायोरेगुलेटर्स। तो बायोरेगुलेटर्स मतलब क्या है कि जैसे ना इसमें से कुछ हमारे एक दो हार्मोन ऐसे भी होते हैं थोड़े उल्टे निकल जाते हैं, हर घर में एक दो बच्चा तो बिगड़ा हुआ होता ही है। तो ये क्या करता है कि ये प्लांट ग्रोथ को बढ़ाने की जगह क्या करता है, कम करते हैं। तो इसलिए इसको बायो रेगुलेटर बोला, यानी कि कम और ज़्यादा रेगुलेट करना, ग्रोथ की रेगुलेट करना। तो ये फंक्शन आप समझ गए होंगे सारे के सारे। अब हम इसकी डेफिनेशन एकदम देख लेते हैं, क्या है कि these are those chemical substances which are responsible for the growth of plant and also control its physiological process. यानी कि ये हमारे वो केमिकल सबस्टांस है जो हमारे प्लांट्स की ग्रोथ को कंट्रोल कर रहे हैं, रिस्पॉन्सिबल है ग्रोथ के लिए, और जो प्लांट में कुछ कुछ फंक्शन होते हैं उसके लिए भी हमारे क्या है, कंट्रोल करते हैं, रिस्पॉन्सिबल है। अब यहाँ बेसिकली देखा जाए तो पांच हमारे यहाँ पर हार्मोन दे रखे हैं और ये हमारे दो कैटेगरी में डिवाइड हैं। पहली हमारी होगी प्रमोटर्स और दूसरी हमारी होगी इनहिबिटर्स। तो प्रमोटर मैंने बढ़ाई दिया, यानी कि वो क्या करेंगे, हमारा जो सेल है उस सेल की ग्रोथ को बढ़ाएंगे, प्लांट की ग्रोथ को बढ़ाएंगे। दूसरा हमारे आते हैं इनहिबिटर्स। तो इनहिबिटर्स क्या करते हैं, जो हमारे प्लांट्स है उसकी ग्रोथ को क्या करेंगे, घटाएंगे। जैसे सिंपल मैं बात करूं, ये हमारा एक प्लांट है और ये मैं बना लेता हूँ थोड़ा अच्छा था, हमारे आगे भी काम आने वाला है। जैसे ये प्लांट्स है, ये इसकी रूट हो गई, आप लोग मैनेज कर लेना, और ये इसके कुछ तने हो गए, स्टेम हो, सॉरी ये हमारी स्टेम हो गई, और ये हमारा मेन तना हो गया, और ये हमारी क्या हो गई, पत्तियाँ हो गई। इस तरह ये हमारी क्या होगी, पत्तियाँ होंगी। देख लो आर्ट ऐसी है, सिंपल है, ठीक है। अब ये प्लांट की जो ग्रोथ है, यानी कि अभी इसको और बड़ा करेंगे तो जो ग्रोथ को बढ़ा दें, क्या करें, जो ग्रोथ को बढ़ा दें वो हमारे क्या कहलाते हैं, प्रमोटर्स। सिंपल है, प्रमोट बनना कहते हैं ना, प्रमोट हो गया भाई, इसकी लेवल बढ़ गई, आगे बढ़ गया। और जो इस ग्रोथ को क्या कर दें, कम कर दें, इसको हम बोलते हैं इनहिबिटर। यानी कि इनहिबिट का मतलब क्या होता है, रोकना। तो ये क्या कर रहे हैं, ग्रोथ को इनहिबिट कर रहे हैं। अब ये बेसिकली हमारे पांच हैं, तो इन्हीं पांच में मेरे थोड़े से आगे पीछे लिख गए थे, आप इसको करेक्ट कर लेना। पहले आपको क्या लिखना है, Auxin, देन आपको यहाँ पर लिखना है Cytokinin, और देन आपको यहाँ पर लिखना है Gibberellin. तो ये जो हमारे तीन हार्मोन है यहाँ पर, Auxin, Cytokinin और Gibberellin, ये हमारे तीन क्या होते हैं, प्रमोटर्स होते हैं। और ये इनका काम क्या होता है, मेनली इंड्यूस प्लांट ग्रोथ। और ये हमारे दो आते हैं फिर Ethylene एंड Abscisic acid, ये हमारे होते हैं इनहिबिटर्स। और ये क्या करते हैं, बेसिकली जो हमारी प्लांट ग्रोथ है इसको थोड़ा सा इनहिबिट कर देते हैं। तो यहाँ पर पांचों का आपको काम बेसिकली देखा जाए तो पता चल गया। अब अगर आपसे कोई अगर अलग से भी पूछ रहा है कि भाई Auxin के बारे में, एक और बात बता दूं, Auxin हमारा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस पे क्वेश्चन आ सकता है, अलग से कुछ भी बन सकता है मतलब, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार अलग से भी पूछ लेते हैं, ठीक है। तो ये बात आप जान लो, Auxin हमारा आपको ये बहुत ही अच्छे से पढ़ना है। तो अब अगर किसी के बारे में भी इंडिविजुअली पूछते तो आप बता सकते हैं कि दीज आर द प्रमोटर्स और दीज आर द इनहिबिटर, और ये क्या कर रहे हैं, प्लांट की ग्रोथ को बढ़ाएंगे या प्लांट की ग्रोथ को घटाएंगे। तो इस तरह आपके एक दो पॉइंट्स बन जाएंगे। बाकी चलिए अब एक एक करके हम सभी को समझते हैं कैसे होता है, क्या होता है। तो Auxin की बात करें तो इसको डिस्कवर किया था चार्ल्स डार्विन ने, और ये हमारा एक ग्रीक वर्ड होता है Auxin, जिसका मतलब होता है टू ग्रो। तो इसीलिए इसका जो हमारा Auxin है ये हमारा ग्रोथ के लिए जाना जाता है। बाकी बात करते तो ये मेजर Plant Hormone होता है जो काफी ज्यादा यूज होता है। और पहला हमारा हार्मोन यही था जो हमारा डिस्कवर्ड हुआ था। अब इसके कुछ हम फंक्शन देखें तो इसका मेन काम क्या है, सेल एलोंगेशन। आप फंक्शन अभी एक एक बार समझ लेना इसका मतलब, क्योंकि सब में मतलब फंक्शन एक ऑलमोस्ट सेम ही होते हैं, बस कुछ कम और ज्यादा का फर्क होता है। तो यहाँ बात करें तो Auxin हमारा क्या करता है, सेल एलोंगेशन, एलोंगेशन का मतलब होता है बढ़ावा देना, यानी कि अगर मैं आपको बात करूं तो हमारा ये सेल है एक, मान लो ये प्लांट सेल है, तो इस प्लांट सेल को क्या करेगा, ये थोड़ा सा बढ़ावा देगा, या तो इसके आगे बढ़ाएगा इसको और ज़्यादा, या तो मल्टीप्लाई कराएगा। तो ये सारे काम बेसिकली हमारे Auxin के यहाँ पर हो जाते हैं। बात करें स्टेम एलोंगेशन, तो ये हमारा स्टेम है, इसको भी ये क्या करेगा, एलोंगेट यानी कि आगे बढ़ाएगा, ठीक है। उसके बाद दूसरे और दो काम देखें तो रूट फॉर्मेशन में ये हेल्प करता है, यानी कि ये हमारी रूट हो गई तो इसको फॉर्म कराने में और ज़्यादा हेल्प करेगा। बाकी डिलेइंग लीफ सेनेसेंस, तो ये सेनेसेंस वर्ड को समझो क्या है। जैसे मान लो आपने कभी देखा होगा पत्तियां वगैरह होती हैं तो सबकी उम्र होती है, आप कभी पकड़ोगे ना कोई ताज़ी पत्ती एकदम ग्रीन ग्रीन और बहुत ही कोई पुरानी होगी तो एकदम सूख चुकी होगी वैसी, तो जो बुढ़ापा आता है भाई सब पे नहीं, इंसानों पे नहीं, लीफ पत्तियों पर भी आता है। तो जो पत्तियों का बुढ़ापा होता है, बूढ़ापन होता है, उसको थोड़ा सा क्या करते हैं, ये कम कर देते हैं, यानी कि अगर Auxin उसमें रिलीज होगा ज़्यादा तो Auxin क्या करेगा, उसको और थोड़ा टाइम देगा कि बेटा अभी और थोड़ा सा जवान रह लो, बुढ़ापा मत लाओ। तो इन चीज़ों में काम आता है। बाकी बात करें फ्रूट रिपनिंग, यानी कि जो फूल आपने देखे होंगे फ्रूट को क्या है, फ्रूट को फल, फल की रिपनिंग यानी कि फल को पकाने में ये बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, यानी कि पके हुए फल के जो जिम्मेदार कौन होता है, हमारा Auxin होता है। बाकी बात करें तो एम्ब्रियोजेनेसिस में भी ये बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, ठीक है। तो I hope आप लोग यहाँ समझ गए होंगे इसके सारे फंक्शन। बाकी बात करें एक दो प्रोडक्शन की बात कर लें तो ये हमारे क्या होता है, ये मतलब यंग लीव्स में फॉर्म होता है, फ्रूट्स में फॉर्म होता है, स्पेशली हमारा सूट अपेक्स में फॉर्म होता है। अगर मैं सिंपली आपको बताऊं तो जैसे ये हमारा प्लांट्स है तो जो प्लांट्स का ऊपरी वाला भाग होता है, इस ऊपरी भाग में हमारा Auxin फॉर्म होता है, बनता है, और उसके बाद फिर रूट तक कैसे पहुंचता है, ये भी तो है भाई, ऊपर तो बन गया लेकिन रूट पर कैसे पहुंचेगा, नीचे वाले कह रहे हैं भाई हमें भी दे दो, तो फिर Auxin आ जाते हैं इनके बाद। Auxin कैसे आता है, फिर ऊपर से नीचे की तरफ ट्रेवल करके आता है, क्योंकि भाई ऊपर है, अब यहाँ से यहाँ आने का कोई तो रास्ता है नहीं, जंप तो लगाएगा नहीं, तो यहाँ से होते हुए नीचे आ रहा है। तो ये वाला जो ट्रांसपोर्ट है यानी कि ऊपर साइड से नीचे की तरफ फॉर्म कर रहा है, यानी कि अप से डाउन की तरफ, यानी कि हम सिंपल देखें ये हमारा क्या होता है, बेस होता है, रूट ही तो बेस होती है, तो बेस की तरफ क्या कर रहा है हमारा Auxin ट्रांसपोर्ट हो रहा है ऊपर से नीचे। तो इस वाला जो मूवमेंट होता है इसको हम क्या बोलते हैं, बेसिपीटल ट्रांसपोर्ट। तो आप सिंपल समझो कि Auxin हमारा कैसा करता है, बेसिपीटल ट्रांसपोर्ट करता है, यानी कि टुवर्ड द बेस, ठीक है, सिंपल है। अब कुछ टाइप्स देख लेते हैं, टाइप्स या एग्जांपल भी आप इनको बोल सकते हैं। पहला हमारा है नेचुरल Auxin, यानी कि जो नेचुरली हमको प्राप्त हो रहा है, ये हमारे दो होते हैं, इंडोल थ्री एसिटिक एसिड यानी कि आई ए ए, दूसरा हमारा है इंडोल थ्री ब्यूटारिक एसिड यानी कि आई बी ए। तो इन, ये मैंने एक आपको डायग्राम यहाँ बना के दिखा दिया है आई ए ए का, ठीक है। कुछ हमारे सिंथेटिक होते हैं, जैसे हमारा one naphthalene acetic acid N A A, तो इसका डायग्राम मैंने यहाँ आपको बना के दिखा दिया। तो ये बेसिकली हमारा सिंपल Auxin के बारे में सारा कुछ हो गया। I hope आप लोग यहाँ समझ गए होंगे। दूसरा हम यहाँ पे बात करते हैं अपना Cytokinin के बारे में। तो अगर इस नाम से हम समझे तो साइटो वर्ड में होता है सेल, और काइनिन या किनिन कुछ भी बोलो, इसका मतलब होता है डिवीजन, यानी कि सिंपल क्या हो रहा है यहाँ पर सेल का डिवीजन हो रहा है। और इस जो हमारा ये था इसको डिस्कवर किया था एफ को, यानी कि सी मिलर। अब आपको एक बात आप बताएं, आपने मतलब स्टडी तो किया होगा, जैसे मान लो कोई भी चीज़ है वो बढ़ती कैसे, जैसे हमारे हाथ अब तक थे छोटे छोटे थे बचपन में, अब इतने बड़े हो गए हैं, सिर वगैरह मतलब सब कुछ बहुत बड़े हो गए हम लोग, तो कैसे हुए हमारे सेल, जैसे मान लो ये सेल था तो सेल हमारे डिवीजन हुए तभी तो हुए, एक सेल से हमारे दो बन गए, फिर इन्होंने फर्दर हमारे डिवाइड किया, ये हमारे फर्दर डिवाइड हुए, ये फिर डिवाइड हुए, तो यही तो हमारा सेल डिवीजन था। तो सेल डिवीजन के बेस पे ही तो हमारी बॉडी की ग्रोथ हुई है। और सेम फंडा लगता है प्लांट्स में। प्लांट्स की भी ग्रोथ कैसे होती है, सेल डिवीजन होता है, डिवाइड होकर फिर वो और डिवाइड होता है, और इस तरह कर करके हमारे सेल भी यानी कि प्लांट्स भी बड़े हो जाते हैं, पहले छोटे लगाते हैं फिर इतने बड़े हो जाते हैं, फल भी देने लगते हैं। तो सेम यहाँ फंडा है कि ये हमारा क्या कर रहा है, सेल डिवीजन करा रहा है, और सेल डिवीजन की वजह से क्या होता है कि हमारे जो प्लांट्स है उनमें ग्रोथ होने लगती है। और इसको हम क्या कहते हैं, एक तरह से देखा जाए तो ये भी हमारा क्या है, एक प्लांट ग्रोथ हार्मोन है। सिंपल है। बाकी एक दो बात और इसकी जान लें तो इसमें हमारा क्या है, इसमें प्यूरिन रिंग पाई जाती है, बस इतना समझ लो। बाकी बात करें तो एक्रोपीटल ट्रांसपोर्ट होता है। अब इसको आप ऐसे समझो कि जो हमारा ये है Cytokinin है, वो हमारा यहाँ ऊपर बन रहा था हमारा Auxin, तो Cytokinin हमारा नीचे इस साइड बनता है, और जब इस साइड बनेगा Cytokinin तो आपको पता है फिर भाई इसको मूव कर ऊपर तक जाएगा कैसे, तो ये हमारा क्या करता है, नीचे से ऊपर की तरफ मूव करता है, और नीचे से ऊपर की तरफ मूव करता है, इसलिए इसको डायरेक्शन को क्या बोलते हैं हम, एक्रोपीटल ट्रांसपोर्ट, यानी कि एस्ट्रोपीटल एक्रोपीटल बोलते हैं। ये हमारा क्या है, टुवर्ड द टॉप, यानी कि ऊपर की तरफ हमारा क्या कर रहा है, ट्रांसपोर्ट कर रहा है। सिंपल है। अब इसके कुछ हम फंक्शन समझे तो सेल डिवीजन में मेन फंडा इसका क्या है, सेल डिवीजन। आपको ये नाम से ही याद रखना है, इसका जो काम क्या है मेन सेल डिवीजन। दूसरा क्या करता है, release and induce bud formation. अब बड क्या होती है, बड को बोलते हैं हम कली। अब कली तो आप जानते हैं, कली से ही हमारा फूल बनता है। बाकी एक चीज और बता दूं, जैसे हमारे जो प्लांट्स है आपको दिख रहा होगा, तो इन प्लांट्स में आपने कहीं कहीं ऐसे आपने देखा होगा कुछ इस तरह का हिस्सा हमारा निकल आता है, जिसको आप पकड़े हुए थोड़ा सा कली, तो ये भी हमारे बड कहलाते हैं। और इनमें इतनी कैपेसिटी होती है, ये इतने एबल होते हैं कि इससे भी हमारा न्यू प्लांट जनरेट हो सकता है। ठीक है, तो ये हमारे क्या कहलाते हैं, बड फॉर्मेशन में भी हमारी हेल्प करते हैं। ठीक है, तीसरा हमारा एम्ब्रोज की डेवलपमेंट में हेल्प करते हैं, यानी कि सीड डेवलपमेंट जब करते हैं उसमें जो एम्ब्रोजन से ये सारी प्रोसेस है, यानी कि सेल की जो रिप्रोडक्शन की प्रोसेस है, उन सब में ये हमारा हेल्प करता है। सिंपल सा फंडा है। उसके बाद बात करें कुछ एग्जाम्पल टाइप देखें तो पहला हमारा सिंथेटिक टाइप हमने ले लिया, जिसको काइनेटिन बोल रहे हैं, ये आपको यहाँ बना दिख रहा होगा, और इसका मेन काम क्या है, न्यूक्लिक एसिड मेटाबॉलिज्म में ये हमारा काम कर रहा है। दूसरा हमारा नेचुरल ऑकरिंग है, यानी कि हमको नेचुरल तरीके से प्राप्त हो रहा है, जिसको हम यहाँ जियाटिन बोल रहे हैं, ये आपको यहाँ पे बना हुआ दिख रहा होगा। इसका काम क्या है, लीफ सेंसेशन को थोड़ा सा कम कर देते हैं, यानी कि भाई पत्तियों का बुढ़ापा आने से ये रोकता है। ठीक है, बाकी यहाँ पर और एक दो टर्म और देख लें कि ये हमारा प्रोड्यूस क्या हो रहा है, रूट में बन रहा है, एम्ब्रोज वगैरह में बन रहा है। तीसरा हमारे यहाँ आता है Gibberellin, तो ये भी हमारा क्या है, सेल ग्रोथ हार्मोन है, यानी कि ये भी हमारा क्या कर रहा है, जो प्लांट्स है उसकी ग्रोथ को बढ़ा रहा है। अब बेसिकली देखा जाए तो हमारे एक एंडोजीनियस प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर नाम से क्लास होती है, उसके अंदर ये हमारा बिलोंग करता है, और इसमें लगभग पचास हमारे Gibberellin आते हैं, जिसमें से चालीस हमारे जो है वो ग्रीन प्लांट से हमको मिलते हैं, और दस के करीब हमें कहाँ मिलते हैं, फंजाई से। तो ये बेसिक इसकी डिटेल्स है, आप लोग यहाँ पढ़ भी सकते हैं, सिंपल इसमें कुछ बताने वाला ज़्यादा है नहीं। बाकी बात करें तो ये हमारा क्या क्या काम करता है ये बहुत ज़रूरी है, तो ये आप इसको मैंने आगे भी लिख सकता है। बाकी प्रेजेंट कहाँ होता है, हमारे रूट्स में प्रेजेंट होता है, सूट्स में प्रेजेंट होता है, बर्ड्स में, लीफ में, पत्तियों में, तने में, फूल में, पौधे में, हर तरफ ये बेसिकली प्रेजेंट होता है। ठीक है, अब यहाँ पर बात करते हैं हम इसका तो ये हमारा बेसिकली एक Gibberellic एसिड नाम से आता है, जिसको हम जी ए थ्री बोलते हैं। आप इसका इसको पार्ट बोल सकते हैं या इससे ही वो बोल सकते हैं। तो इसका काम क्या होता है, सूट एलोंगेशन। सूट क्या होता है ये वर्ड आप समझ लो, जैसे मान लो ये हमारा प्लांट्स है तो जो ऊपर का हिस्सा ये हमारा क्या कहलाता है, सूट पूरा कहलाता है। तो इसको एलोंगेट, इसको बड़ा करने में ये हमारी हेल्प करता है। आपने देखा होगा कोई कोई हमारे प्लांट्स या पौधे या पेड़ होते हैं वो ऊपर से बहुत ज़्यादा घने होते हैं और बहुत ज़्यादा लंबे और बड़े भी होते हैं, तो उसमें हमारा Gibberellin का हाथ होता है थोड़ा बहुत, ठीक है। बाकी बात करें मैकेनिज्म, अगर कभी वैसे आता नहीं है, अगर कभी आता है तो समझ लो कि जो हमारा क्या करता है Gibberellic एसिड, हमारे जो प्लांट्स होते हैं उसमें ग्लूकोनियोजेनेसिस एंजाइम होता है, तो उसको ये क्या कर देगा, एक्टिवेट कर देगा। और उसके एक्टिवेट होते ही क्या हो जाएगा कि जो हमारे लिपिड होते हैं प्लांट्स में वो हमारे सुक्रोज में कन्वर्ट होंगे, और सुक्रोज सॉरी तो सुक्रोज का मतलब हमारा क्या होता है, यानी कि उसमें शुगर पहुंच गया, ग्लाइकोलिसिस पहुंच गई, यानी कि अब वहां पर क्या होगी, हमारी ग्रोथ होने लगेगी। तो ये सिंपल इसका फंडा होता है। बाकी फंक्शन देख लो, वो मैंने बताया था बहुत ज़्यादा जरूरी होते हैं, यही चीज़ आपको सबकी याद रखनी है। फंक्शन क्या है, पहला ये फ्लावरिंग में मतलब प्रमोट कर रहा है फ्लावरिंग को, दूसरा हमारा सीड जर्मिनेशन को प्रमोट कर रहा है, तीसरा हमारा स्टेम एलोंगेशन। तो इन वर्ड को मैंने पहले ही बता दिया, फ्लावरिंग मतलब वही फूल वगैरह हो रहे हैं उसमें मदद कर रहा है, सीड जर्मिनेशन, सीड की जो जर्मिनेशन मैंने पहले ही बताया था आपको, अंकुरित होने वाली दर वो चीज़ है, और स्टेम एलोंगेशन मतलब जो स्टेम तना है उसको बढ़ाने में हेल्प कर रहा है, बाकी लीव्स के पत्तियों को बढ़ा रहा है, लीव्स को बढ़ा रहा है, ऊपर वाले हिस्से को बढ़ा रहा है। बाकी बात करें अगर Auxin और Cytokinin में, तो ये थोड़ा सा हमारा क्या हो रहा है उसके मुकाबले कम यूज होता है, ठीक है। बाकी बात करें यहाँ पर तो ये इसका डायग्राम है, आपको यहाँ दिख रहा होगा। एक टर्म ऑफ देखें तो ये हमारा मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस भी कर सकता है प्लांट्स में। चौथा हम यहाँ पर देखते हैं Ethylene. तो अब हमारे जो Ethylene और Abscisic acid है, जहां भी ये आए मैंने यहाँ ऐड नहीं किया, आप चाहें तो वर्ड ऐड कर सकते हैं कि these are the inhibitors and these inhibit the growth of plant, इस तरह भी आप इनकी डेफिनेशन बना सकते हैं। तो सिंपल देखा जाए तो ये हमारे क्या है, गैसेस हार्मोन होता है, गैसेस फॉर्म में होता है, ये आपको याद रखना Ethylene. बाकी बात करें तो ये हमारा कल्चर सेल्स में बनता है, फंजाई बैक्टीरिया में बनता है, बाकी प्लांट्स के अंदर भी ये हमारा सिंथेसिस होता है थोड़ी मात्रा में। बाकी बेसिकली बात करें तो अगर इसको हायर कंसंट्रेशन में दिया जाता है तो ये क्या करता है, प्लांट्स की ग्रोथ को इनहिबिट कर देता है, ये इसका क्या होता है, मेन फंडा होता है। और कई बार ये देखने को मिला मतलब बेसिकली कि अगर इसको कम मात्रा में यूज करेंगे तो थोड़ा सा ये प्रमोट करेगा ग्रोथ, सेल की ग्रोथ को, लेकिन बेसिकली ये इसका काम ही है कि ये इनहिबिट ही करेगा, चाहे कितना भी कैसे भी दे लो, ठीक है। सिंथेसिस की बात करें तो एक हमारा सबस्टांस होता है मीथियोनियन, इससे ये हमारा बनता है मिथाइनियन। और एक हमारे जैसे लार्ज प्रोडक्शन अगर इसका करना हो ज़्यादा मात्रा में, तो आपने देखा होगा नेचुरल गैस हो गई या कॉल हो गया या पेट्रोलियम हो गया, तो ये तीन चार चीज़ें हैं, इनको जब अगर जलाओ और आधा जला के छोड़ दो तो ये क्या करेंगे, हमारी ये वाली गैस को रिलीज करते हैं Ethylene को। ये हमारा गैसेस फॉर्म में तो भाई ऐसे ही रिलीज होता है, और फिर ये क्या करेगा, हार्मफुल इफेक्ट क्रिएट कर रहा है प्लांट्स वगैरह के लिए। अब इसके फंक्शन देख लो तो आप समझ जाओगे कि ये इनहिबिटर्स क्यों है। पहला चलो फ्रूट रिपनिंग, ये तो चलो चलता है क्योंकि फ्रूट हमारा क्या हो जाएगा, जल्दी पकेगा और जल्दी हमारे पेड़ से हट जाएगा। दूसरा क्या है, बुढ़ापा लेके आता है, ये पत्तियों को जल्दा बूढ़ जल्दी बूढ़ा करता है कि भाई जाओ।
एक काम इसको रोकने का कर रहा है, एक क्या कर रहा है, इसको बढ़ावा दे रहा है कि भाई जल्दी बूढ़े हो और निकलो यहाँ से। तीसरा हमारा लीफ एब्सिशन। तो एब्सिशन वर्ड से आप ऐसे समझो, आपने पतझड़ सुना होगा ना, जब सारे पेड़ से पत्तियां अपने आप टूट टूट के नीचे गिरने लगती हैं, तो वही यहाँ पर है कि ये उस चीज़ को बढ़ावा देता है लीफ एब्सिशन, यानी कि यहाँ पर क्या है कि प्राकृतिक तरीके से हमारी जो पत्तियाँ हैं वो पेड़ों से छूट छूट के नीचे गिरने लगती हैं। तो इसका मेन फंडा हमारा ये तीन आपको यहाँ पर दिख गए होंगे। बाकी वही काम है कि ये हमारा क्या करता है, इनहिबिट करता है, और बाकी बस यही चीज़ इसकी सारी है। पांचवा हमारे यहाँ पर आता है Abscisic acid, तो इसको हम ए बी ए नाम से भी जानते हैं, और ये भी हमारा बेसिकली क्या है, प्लांट इनहिबिटर हार्मोन, यानी कि ये भी क्या करता है, इनहिबिट करता है ग्रोथ को। काम समझ लो क्या क्या इसके होते हैं। पहला लीफ डिटैचमेंट, यानी कि पत्तियों को वही डिटैच करना, यानी कि अलग करने का काम होता है। दूसरा induced seed and bud dormancy, यानी कि जो बीज होते हैं और जो कली होती है उसको ये इनएक्टिव करता है, यानी कि उसकी या तो उसकी काम करने की क्षमता कम कर देगा, यानी कि सीड हमारा जल्दी जर्मिनेट नहीं होगा, जल्दी पेड़ नहीं बनेगा और बड में भी हमारी कोई ताकत नहीं रहेगी। तो ये क्या कर रहा है, ये इसकी ग्रोथ को मतलब इसको इनएक्टिव कर देगा कि अब ये काम नहीं आते। और मैंने पहले ही बताया कि जो हमारा बड या सीड्स होते हैं इनमें एबिलिटी होती है कि ये नया प्लांट्स क्रिएट कर सकते हैं, तो उसको ये खत्म कर देता है। तीसरा क्या है, जर्मिनेशन को इनहिबिट कर देता है, वही सीड को खत्म करा है तो उसकी जो जर्मिनेशन रेट है उसको भी ये कम कर देगा। तो ये तीन इसके मेन फंडे हैं और इसी के नाम से इसकी आप पहचान भी समझ लो। बाकी हमारा क्या है कि नेचुरल प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर्स है। अब वो Ethylene वाला था वो हमारा बाहर से भी बन रहा था, हम कोल वगैरह को जला रहे थे वो तरह से, और ये हमारा क्या है कि नेचुरल है, यानी कि ये अंदर ही पाया जाता है, ठीक है। बाकी इसको जो है स्ट्रेस हार्मोन, इसको जो है स्ट्रेस हार्मोन नाम से भी जानते हैं। इसके पीछे रीजन क्या है कि ये हमारा तब प्लांट्स में बहुत ज़्यादा रिलीज होने लगता है जब जैसे मान लो किसी मिनरल की डेफिशिएंसी हो गई या कोई इंजरी हो गई प्लांट्स वगैरह को, आप जैसे खुरचाते हैं ना, कुछ मार आए, कील वगैरह मार आए, तो उस टाइम पर ये हमारा रिलीज होने लगेगा। बाकी कोई कमी हो रही है, जैसे प्लांट्स को सफिशियंट आइटम नहीं मिला जो उसको चाहिए जीने के लिए, वो चीज़ें नहीं मिल रही, उसको डेफिशिएंसी, तो उस टाइम पर ये वाला और रिलीज हो जाता है और ये उसको और कमी प्रोड्यूस करता है। देखा होगा ना, प्लांट को कुछ नहीं मिलता तो वो धीरे धीरे सूखने लगते हैं, पत्तियाँ गिरने लगती हैं, तो वो सब काम हमारे कब हो रहा है, जब हमारे प्लांट्स में क्या होता है, Abscisic acid रिलीज होने लगता है, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पर आपको डायग्राम दिख रहा होगा, ये हमारा सिंपल इसका डायग्राम है। और इसको जो है जैसे हमारे जो फ्रेडरिक एडिकोट थे उन्नीस सौ तिरसठ में इन्होंने दो कंपाउंड आइसोलेट किए थे, पहला हमारा था एब्सिसन फर्स्ट और दूसरा हमारा था एब्सिसन सेकंड। और जो एब्सिसन सेकंड था इसी को Abscisic acid नाम से जाना गया, जो आपको यहाँ डायग्राम में दिख रहा होगा। फंक्शन अगर हम इसके देखें तो इसका पहला काम, जो मेन काम क्या है, जो स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं ना हमारे, जो हमारा लीव्स है, जैसे पत्तियां हैं, ये पत्तियां हैं, तो पत्तियों के बीच में यहाँ स्टोमेटा प्रेजेंट होता है, तो उसको ये क्लोज करने में हेल्प करता है, क्लोजिंग। और दूसरा हमारा लीव की एब्सिशन, यानी कि पत्तियों का पतझड़ कराने में ये हेल्प करता है। तीसरा बात करें तो वाटर और आयन की जो अपटेक होती है रूट के द्वारा, यानी कि ये रूट्स हैं, ये सॉइल के द्वारा वाटर ले रहे हैं, आयन से ले रहे हैं, तो उसकी अपटेक में भी ये क्या कर रहा है, कंट्रोल, यानी कि अपना हक जताने लगता है। तीसरा सीड एंड बड डोरमेंसी, यानी कि वही हमारे सीड और बड को इनएक्टिव कर रहा है। यानी कि सारे काम मोस्टली हमारे Ethylene की तरह सेम है, ये काम हमारा मेन यहाँ पर जुड़ गया है क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटल अपर्चर, ठीक है। बाकी बात करें जो हमारा Auxin है जैसे, तो Auxin क्या करता है, सेल बाल की एसिडिफिकेशन को बढ़ाएगा, जिससे सेल हमारा इलोंगेट हो सके और सेल की ग्रोथ बढ़ सके। तो ये क्या करा, उस चीज़ को भी इनहिबिट कर देगा, यानी कि किसी और ने अच्छा काम किया तो उसको भी इसने आके रोक दिया। तो ये हमारा यहाँ पर आता है Abscisic acid. तो I hope आप लोग यहाँ तक समझ गए होंगे। अब हमारा दूसरा टर्म इस वीडियो का चलता है, जिसमें हम यहाँ पर समझने वाले हैं polyploidy, mutation and hybridization with reference to a medicinal plant. तो आप लोग चाहें तो यहाँ पर एक रेस्ट ले सकते हैं और इस वाली जो वीडियो को, मतलब यहाँ से आप वीडियो को अगेन बाद में कंटिन्यू कर सकते हैं। चलिए, तो आप दोबारा आए हो या अभी आए हो, चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो पहला हमारा टर्म यहाँ पर आता है polyploidy. तो अगर आप इस वर्ड से समझो सिंपल, मैं आपको कुछ टर्म बताता हूँ। पहला ये है कि जैसे इस वर्ड से अगर हम समझे तो पॉली का मतलब क्या होता है, मैनी, यानी कि ज़्यादा, और प्लॉइडी का मतलब होता है पेयर ऑफ क्रोमोसोम। तो चलिए अब यहाँ पर समझते हैं। तो हम सब जानते हैं कि रिप्रोडक्शन के लिए और हमारा जो जेनेटिक मटेरियल वो क्या है, हमारा क्रोमोसोम है, ठीक है, क्रोमोसोम्स है। और क्रोमोसोम एक मतलब जैसे देखा जाए तो हमारे कितने होते हैं, पेयर में देखा जाए तो 23 पेयर हमारी बॉडी में होते हैं, और वैसे देखा जाए तो टोटल कितने हो जाते हैं, 46 क्रोमोसोम होते हैं। और किस फॉर्म में कनेक्ट होते हैं, जैसे मान लो ये हमारे एक पेयर हो गया और इस तरह ही हमारे क्या होते हैं, क्रोमोसोम यहाँ प्रेजेंट होते हैं। तो ये हमारा जो होता है इसको हम बोलते हैं हैप्लॉइड्स बोलते हैं, और ये हमारा जो होता है इसको क्या बोलते हैं, डिप्लॉइड्स बोलते हैं। ये टर्म आप समझ लो, ये आपके आगे काम आएंगे। बाकी इसी में से जब इसकी मतलब गैमेटोजेनेसिस होती है, यानी कि जब ये नए प्लांट्स में जाने के लिए तैयार होते हैं, तो हमको जैसे मान लो एक और अलग से आ गया, एक ये हो गया और एक हमारा यहाँ और आ गया, तो इस तरह बनते हैं कि इसका हमारा एक हिस्सा आ जाएगा, एक हिस्सा हमारा इसका आ जाएगा, और दोनों मिलकर एक न्यू जनरेशन क्रिएट करते हैं। तो ये वाला फंडा हम पहले से जानते हैं, ये आप नॉर्मल समझ लो, मैं बता रहा हूँ बस ऐसे हमारा पूरा क्या होता है, क्रोमोसोम वाला सिस्टम होता है। तो आप प्लांट्स में बस यही चीज़ समझ लो कि जैसे मान लो प्लांट्स में हमारे डिप्लॉइड फॉर्म में पाए जाते हैं, इस वाली फॉर्म में हमारे क्रोमोसोम होते हैं। अब अगर किसी वजह से इसमें जो क्रोमोसोम के जो पेयर हैं वो अगर दो से ज़्यादा हो गए, या तो तीन हो गए या चार हो गए या पाँच हो गए, छः हो गए, तीन को ट्राइप्लॉइड्स बोलते हैं, टेट्राप्लॉइड्स बोलते हैं, pentaploids, hexaploids, heptaploids, octaploids, non ploid ploids. तो अगर ये दो से ज़्यादा हो गए तो ये वाली जो सारी की सारी कंडीशन है ये हमारी किस में आती है, polyploidy में आती है। यानी कि यहाँ पर सिंपल देखें तो मैनी पेयर ऑफ क्रोमोसोम, यानी कि यहाँ पर अगर हम इसकी डेफिनेशन देखें तो a cell or organism having more than two sets of chromosome is known as polyploidy. यानी कि यहाँ पर सिंपल क्या हो गया कि हमारे जो सेल और ऑर्गेनिज्म है इसमें दो या दो, दो से ज़्यादा हमारे क्रोमोसोम के पेयर पाए जा रहे हैं और इसी टर्म को यहाँ polyploidy बोलते हैं, ठीक है। तो आप ये समझ गए होंगे क्या होता है, और आप ये भी समझ गए होंगे ये एक नॉर्मल कंडीशन नहीं है, क्योंकि नॉर्मल कंडीशन हमारी क्या है यहाँ पर, ये एक नॉर्मल कंडीशन है, तो ये चीज़ हमारी नॉर्मल कंडीशन नहीं है, ठीक है। अब इसके आगे की हम कुछ बातें समझते हैं। तो एक वर्ड आपको कहीं कहीं अगर आप और कहीं भी देखेंगे नोट्स देखते रहते हैं इधर उधर, तो एक वर्ड आएगा जीनोम। तो जीनोम क्या होता है? The specific number of chromosome is a character of each species and it is called as genome. यानी कि सिंपल समझो कि जैसे मान लो कोई भी हमारे बॉडी या मतलब कोई भी अलग अलग स्पीसीज होती है, ह्यूमन होती है, सबकी अलग अलग स्पीसीज होती हैं, तो उन सबकी स्पीसीज में कुछ कॉमन नंबर हमारे होते हैं क्रोमोसोम के। जैसे हमारे ह्यूमन में हमको पता है कि N is equal to twenty three है और पूरे हमारे क्या है छियालीस क्रोमोसोम होते हैं और तेईस पेयर होते हैं, हमको यहाँ पता है। तो इसी तरह हमारे प्लांट्स में होते हैं, अलग अलग स्पीसीज में सबके अलग अलग होते हैं, तो जितने होते हैं उसको जो है जीनोम टर्म से जहाँ डिनोट किया जाता है। यहाँ कोई स्पेसिफिक नंबर नहीं लिया गया क्योंकि सबके अलग अलग हो सकते हैं, तो यहाँ एक जीनोम वर्ड सीधा दे दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल बोला है कि अगर कोई चीज़ हमारी जीनोम से ज़्यादा होगी तो वो कंडीशन हमारी क्या कहलाती है, polyploidy वाली कहलाती है। तो ये बात हो गई। अभी ऐसा होता क्या हुआ, इसके अगर कुछ कॉज जाने तो इसके पीछे रीजन बोले तो जैसे सेल डिवीजन होता है, तो सेल डिवीजन के टाइम पे क्या हो रहा था कि जैसे मान लो ये हमारा एक सेल है और ये हमारा सेल क्या होगा, दो भागों में यहाँ डिवाइड हो गया। तो क्रोमोसोम भी बढ़ते हैं हमारे, ये भी हमको पता है क्रोमोसोम भी हमारे बढ़ते चले जाते हैं। एक हमारा मेल का आ जाता है, एक फीमेल का आ जाता है, दोनों मिलकर एक नई ऑपरेशन बनाते हैं, तो ये सारा सीन चलता रहता है। तो इसी कंडीशन पे यानी कि जब ये हमारे ड्यूरेशन जब सेल डिवीजन हो रहा था उस कंडीशन पे कोई रीजन हो जाए, कोई अबनॉर्मल सेल डिवीजन हो जाए, तब हमारे ये ऐसे हमें जनरेशन देखने को मिलते हैं। बाकी कुछ एजेंट्स भी हैं, जैसे हमारे फिजिकल एजेंट्स हो गया एक्सरे, अगर कहीं से एक्सरे पड़ जाए ड्यूरिंग mutation प्लांट्स वगैरह पे तो तब ऐसी polyploidy वाली चीज़ें हो सकती हैं। सेंट्रीफ्यूगेशन हो गया, टेम्परेचर हो गया, टेम्परेचर चौक हो गया, यानी कि टेम्परेचर ज़्यादा हो गया, इन सब कंडीशन में हमारी ये हो सकता है। बाकी केमिकल एजेंट्स देखें, जैसे एक कॉल्चिसाइन है और बेराट्राइन हो गया, सल्फेनामाइड्स हो गया, मर्क्यूरिक क्लोराइड्स हो गए, तो हमारे कुछ केमिकल सब्सटेंस है, इनकी वजह से भी क्या हो जाता है, polyploidy वाली कंडीशन हो जाती है, ठीक है। तो ये हमारे सिंपल यहाँ पर है। अब अगर मैं आपको एक केमिकल वाला सिस्टम बताऊं तो जैसे मान लो कि chemical agents cause disturbance to mitotic spindle. अब मिटोटिक स्पिंडल क्या है यहाँ पर, तो माइटोटिक, हम मियोसिस और माइटोसिस ये दोनों चीज़ जानते हैं। तो मिटोटिक में क्या हो रहा है कि हमारा ये सेल है ये दो भागों में डिवाइड हो रहा है, किसकी मदद से ये चीज़ हमारे यहाँ पर स्पिंडल कहला रही है, ठीक है। अब ये काम चल रहा है अच्छा खासा। अब उसी टाइम पे अगर कोई हमारा केमिकल एजेंट्स आ जाए तो जैस करो कि यहाँ से ये हमारे बना और एक हमारा ये बना, एक हमारा ये बना, उसी टाइम पे कोई हमारा क्या आ गया, केमिकल केमिकल हमारा कोई एजेंट्स आ गया, उसने क्या किया यहीं पर इस चीज़ को पुश करके और इस चीज़ को मतलब कुछ एक तरह से अल्टर कर दिया, चेंज कर दिया, और यहाँ पर क्या किया इसका एक और डुप्लीकेट बना दिया। अब डुप्लीकेट बना दिया तो यहाँ पर देखो वैसे दो बनने चाहिए थे लेकिन दो की जगह कितने बन गए, चार, और क्या हो गया हमारा टेट्रा टेट्राप्लॉइडी हो गया। और टेट्राप्लॉइडी हमारी कंडीशन क्या है, दो से ज्यादा हमारे सारे किस्में आ जाते हैं polyploidy. तो then convert into diploid into tetraploid, जिन्होंने क्या किया टाइप्लॉइड से हमारा टेट्राप्लॉइड में कन्वर्ट कर दिया, और ये चीज हमारी क्या हो गई, एक polyploidy वाली कंडीशन हो गई। तो आपको यहाँ सिंपल देखा कि क्या कर रहा है ये हमारा जो डिवीजन वाली चीज है मिटोटिक स्पिंडल, इसी को जाके इसने क्या कर दिया, एल्टर कर दिया, डिस्टर्बेंस इसमें क्रिएट कर दी, और इसकी वजह से क्या हुआ हमारे जो सेल दो बनने थे वो हमारे क्या बन गए, क्रोमोसोम के सेट चार बन गए, और ये कंडीशन हमारी polyploidy वाली हो गई। तो इस तरह नॉर्मल यहाँ पर हो जाता है। क्लासिफिकेशन की बात करें तो on the basis of their chromosome के बेस पे एक हमारा ये आता है यूप्लॉइड्स और एक हमारा होता है एन्यूप्लॉइड्स। तो यूप्लॉइड्स को अगर हम समझे तो यू यहाँ से वर्ड आता है, इसका मतलब होता है या तो ट्रू या फिर इवन होता है, और प्लॉइड्स का मतलब वही हमारा जीनोम यानी कि जो क्रोमोसोम का हमारा सेट है वो हमारे यहाँ पर हो गया। तो अगर हम सिंपल इसकी डेफिनेशन देखें तो when a cell or organism has one or more than one complete set of chromosome, यानी कि इसमें सिंपल है कि जैसे मान लो हमारे ये दो थे तो दो से चार हो गए या छः हो गए या आठ हो गए, हमारे जो सेट होते हैं क्रोमोसोम के वो एक इवन नंबर में पाए जाते हैं हमेशा। तो यहाँ पर जो है कि जो हमारा polyploidy बन रहा है ना वो एक इवन नंबर में बन रहा है, यानी कि बढ़ भी रहा है तो वो इवन बढ़ रहा है। जैसे मान लो यहाँ पर दो पेयर थे, चार पेयर हो गए, आठ पेयर हो गए, छः पेयर हो गए, इस तरह हमारे डबल हो रहा है, बढ़ रहा है। तो ये कंडीशन हमारी यूप्लॉइड्स कहलाती है। यहाँ पर आप सिंपल समझ गए होंगे। और बाकी अगर बात करें यहाँ पर दूसरी हमारी है एन्यूप्लॉइड्स, तो ये हमारी ऐसी कंडीशन नहीं है। यहाँ पर आप ऐसे ये समझो कि जैसे मान लो ये हमारा एक सेल है और यहाँ पर हमारे ये दो पेयर हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये हमारा सिंपल क्या है, यूप्लॉइड्स वाली कंडीशन है, दो या तीन पेयर हो गए या चार पेयर हो गए, एक यूप्लॉइड्स है यानी कि ज़्यादा हो गए। अब मैं आपसे कहूँ कि यहाँ पर कुछ इस तरह हो गया, ये हमारा एक पेयर, ये हमारा एक पेयर और एक ये हमारा एक्स्ट्रा आ गया, यानी कि यहाँ पर क्या हुआ कि पाँच हो गए। अब पाँच का कोई पेयर बनता है आप ही बताओ, या तो छः का बनेगा या चार का बनेगा। तो ये वाली जो हमारी कंडीशन होती है यानी कि यहाँ पर या तो एक बढ़ गया है या एक कम हो जाए, एक ही क्रोमोसोम या तो बढ़ जाए या कम हो जाए, तो ये वाली कंडीशन हमारी क्या कहलाती है, एन्यूप्लॉइड्स कहलाती है, ठीक है। यानी कि एक या तो बढ़ रहा है या कम हो रहा है। जैसे अगर कम हो रहा है तो उसको हम हाइपोप्लॉइडी बोलते हैं, यानी कि एक जैसे मान लो कोई टू एन है उसमें से एक कम हो गया तो ये हमारा हाइपोप्लॉइडी है, और अगर कोई बढ़ गया तो इसको हम बोलते हैं हाइपरप्लॉइडी। तो ये हमारे यहाँ पर टेम्पर टर्म होता है। अब दो टर्म आपको और कहीं कहीं जगह देखने को मिलेगा, एक हमारा होगा ऑटोपॉलीप्लॉइडी और एक हमारा होता है एलोपॉलीप्लॉइडी। और ये आपको कई बार तो क्लासिफिकेशन में मिलेगा, तो कंफ्यूज नहीं होना। वैसे इसमें कोई मतलब नहीं था लेकिन मैंने दे दिया, इससे अगर आप इस वर्ड को कहीं सुनो तो आप कंफ्यूज ना हो। तो ऑटोप्लॉइडी वर्ड से आप समझ रहे होंगे, ऑटो मतलब होता है सेल्फ, खुद, यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो polyploidy के लिए हम जो मतलब एक दूसरे से क्रॉस हो रही थी, मैचिंग हो रही थी इनमें, तो वो हमारी सेम स्पीसीज के द्वारा हो रही है। यानी कि जब ये हमारी क्रॉसिंग हो रही है, यानी कि दो हमारे ये मिल रहे थे आपस में, तभी तो जाके ये हमारे पॉलीप्लॉइड या कुछ बना रहे थे। तो ये जो दो हमारे मिल रहे हैं स्पीसीज ए और बी, ये हमारे क्या होंगे, सेम स्पीसीज होंगे, यानी कि सेम तरह के होंगे। और एलोपॉलीप्लॉइडी क्या है कि जो हमारे ये दो मिल रहे हैं आपस में तब ये जनरेट कर रहे हैं, तो ये हमारे क्या होंगे, डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज के होंगे, ठीक है। तो ये हमारा ऑटोपॉलीप्लॉइडी हो गया और ये हमारा क्या हो गया, एलोपॉलीप्लॉइडी, ठीक है। अब हम इसके कुछ एप्लीकेशन अगर देखें तो इसका ना बहुत ज़्यादा मतलब फ़ायदा होता है medicinal plants में। इसका पीछे रीज़न क्या है कि it may cause formation of new species, यानी कि नई प्रजाति बन जाती है, क्योंकि अब मान लो एक अलग अलग हमने दो तरह के यहाँ पर मिलाए, इनके द्वारा एक अलग ही नई प्रजाति बन गई। अब इसके जो कैरेक्टर हैं वो भी इसमें आ गए, इसके जो कैरेक्टर हैं वो भी इसमें आ गए, तो अब ये क्या बनेगा, बहुत अच्छा। जैसे इसका एग्जाम्पल समझो कि जैसे माँ बाप होते हैं तो उसका जो बच्चा आता है तो माँ बाप का जो बच्चा उसमें माँ के भी कुछ गुण होते हैं और पिताजी के भी कुछ गुण होते हैं, तो एक अलग ही तरीके मतलब कह सकते हैं और भी ज़्यादा होशियार आता है बच्चा। तो ये हमारी सिंपल क्या है, इसकी एप्लीकेशन है कि ये एक न्यू स्पीसीज क्रिएट कर रही है जो और भी ज़्यादा क्या हो सकती है, हमारी हेल्दियर हो सकती है, स्ट्रॉन्गर हो सकती है और लार्जर देन है डिप्लॉयड काउंटरपार्ट, यानी कि पहले से उससे और ज़्यादा बढ़िया हो सकती है। तो ये सर के इसके एप्लीकेशन है। बाकी बात करें तो केमिकली इंड्यूस्ड पॉलीप्लॉइड्स, सॉरी यहाँ पर Chemically induced polyploid do a variation in composition of plants and make it more potent. यानी कि यहाँ पर क्या है कि जो हमारे प्लांट्स के कंपोजिशन होते हैं उसमें ये थोड़ा सा अल्टर करेगा और उसको और भी ज़्यादा पोटेंट यानी कि और भी ज़्यादा उसको मजबूत बना देगा। एग्जाम्पल अगर देखें तो जैसे increase in tropane alkaloids in belladonna cinchona, यानी कि यहाँ पर क्या होगा, बेलाडोना के कुछ पार्ट्स होते हैं सिंचोना वगैरह, तो इसमें अगर polyploidy हो जाती है किसी वजह से तो ये हमारे क्या करेंगे, जो ट्रोपन यहाँ से मिलता था, ट्रोपिन आपको याद होगा, ट्रॉपिक एसिड, उससे हमारे एट्रोपिन बन रहा था जो हमारा एंटीकोलिनर्जिक ड्रग था, तो उन सब में ये क्या कर देगा, और ज़्यादा मतलब पोटेंट हो जाएगा और ज़्यादा हेल्प मिलेगी। बाकी बात करें तो हमें ओपीएम से मॉर्फिन मिलता है, तो अगर हम ओपीएम की polyploidy यहाँ पर करा देते हैं, जो polyploidy वाले ड्रग होंगे उसमें मॉर्फिन हमको और ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। और बाकी एक और टर्म देखें तो जैसे कोई भी प्लांट्स है तो उससे हमको सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स मिलती हैं, तो ये सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स जो मिलने की क्षमता उसको और ज़्यादा क्या कर देता है, बढ़ा देता है। तो ये हमारी कुछ चीज़ें हैं जो हमारे यहाँ पर इनको बढ़ने को हमको देखने को मिलती हैं, ठीक है। दूसरा हमारा टर्म यहाँ पर आता है mutation. अब mutation आप सिंपल ऐसे समझो कि जैसे आपने एक चीज़ सुनी होगी कि इंसान जो होते थे पहले क्या आप बोलते थे, जैसे आदिवासी लोग बोलते थे, तो उस कंडीशन में क्या है, इंसान हमारे क्या होते थोड़े से बंदर टाइप से दिखते थे, थोड़े झुके झुके रहते थे, पूरे बॉडी में बाल वगैरह रहते थे। तो अब देखो आज का इंसान देखो और उस टाइम का इंसान देखो, तो यहाँ से यहाँ पर हमारे जो इंसान है वो यहाँ से यहाँ तक कैसे पहुंचा, तो इसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं, mutation बोलते हैं। यानी कि यहाँ पर क्या हो गया, जेनेटिक चेंज हो गया। पहले जो बच्चे पैदा होते थे वो हमारे कुछ इसी तरह के होते थे, बच्चे भी बूढ़े भी सारे, लेकिन अब जो होते हैं अब देखो अब बिल्कुल नॉर्मल हम लोग की तरह होते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ कि ये हमारा कहलाता है mutation. यानी कि अगर हम सिंपल बोलें तो it is the permanent alteration in the genetic material और कैरेक्टर ऑफ एन ऑर्गेनिज्म। यानी कि कोई भी हमारा ऑर्गेनिज्म या प्लांट है उसमें क्या हुआ, एक परमानेंटली चेंज हो गया कि अब उनकी पूरी की पूरी स्पीसीज बदल गई, उनके जो जेनेटिक मटेरियल है जिसके बेस पे डिसाइड होता है कि बच्चा कौन होगा, कैसा होगा, कैसी रूपरेखा होगी, रंग कलर सारा कुछ का डिसाइड होता है, वो हमारा क्या हो जाता है, चेंज हो गया परमानेंटली। तो ये हमारी mutation कहलाती है। अब ये हमारा ह्यूमन का हमें पता है, तो यही सेम क्राइटेरिया हमारा लगता है प्लांट्स में कि प्लांट्स में भी वही रिप्रोडक्शन होता है सेक्सुअली असेक्सुअली दोनों तरीके से, तो वो भी हमारा क्या हुआ, धीरे धीरे करके उसमें भी mutation आता गया और उनका बस सारा कुछ जो है चेंज होता चला गया। तो यही कंडीशन हमारे यहाँ पर mutation कहलाती है। और बात करें तो ये हमारी क्या करती है, एक नई न्यू जेनेटिक ट्रेस या न्यू जेनेटिक जीनोटाइप्स को हमारी ये जन्म देती है। सिंपल बात है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर तो, तो जो हमारा ऑर्गेनिज्म है, जो हमारा सेल है, जो हमारा क्या कर रहा है, जिसमें mutation हो रही है, वो हमारे क्या कहलाते हैं, म्यूटेंट कहलाते हैं। आप लोगों ने अगर एक्समैन मूवी वगैरह देखी होगी तो उसमें आपने म्यूटेंट वर्ड सुने होंगे ना, ये म्यूटेंट है वो म्यूटेंट है, यानी कि वो क्या हो गए थे, उनमें एक अलग सी ताकत शक्तियां आ गई थी, यानी कि वो एक अलग जेनेटिक मटेरियल पूरा का पूरा बन चुके थे जो म्यूटेंट कहलाते थे। तो वही यहाँ पर है कि इसमें क्या हुआ, mutation के जरिए जो हमारा प्लांट से अलग mutation जिसमें हो जाती है वो हमारा म्यूटेंट कहलाता है। और जिस एजेंट के द्वारा, यानी कि जिस रीजन जिस वजह के द्वारा जो mutation होती है, उन रीजन एजेंट्स को हम क्या बोलते हैं, यहाँ पर म्यूटाजेंस बोलते हैं, या हम बोल सकते हैं या म्यूटाजेनिक एजेंट्स बोलते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं टाइप ऑफ mutation की, तो हमारे ये बेसिकली तीन तरह से हो रहा है, कहीं कहीं आपको दो भी मिलेगा। पहला हमारे यहाँ होता है स्पॉन्टेनियस mutation, दूसरी हमारी होती है पॉइंट mutation और तीसरी हमारी होती है फ्रेम शिफ्ट mutation.
एक एक करके हम जानते हैं। तो पहले हमारी स्पॉन्टेनियस mutation है, इसमें क्या हो रहा है कि it occur due to some unknown reason by from nature, यानी कि ये हमारे एक तरह से नेचुरली हो गया, हमको इसका रीजन नहीं पता कि कौन सी चीज़ कैसे बदलती चली गई, बदलती एवेल्यूट होती गई, धीरे धीरे हमारी सारी वो मतलब पूरी की पूरी प्रजाति ही बदल जाती है। और ऐसा क्या हुआ प्लांट्स में, बैक्टीरिया में, वायरस में, ये बेसिकली होता रहता है, एग्जाम्पल है इसके। दूसरा हमारे यहाँ पर आता है पॉइंट mutation. अब पॉइंट mutation में क्या हो रहा है कि ये एक तरह से बेस सब्स्टिट्यूशन भी कहलाता है, यानी कि अगर आपको याद हो तो जैसे मान लो इसमें क्या होता है, हमारी जो जेनेटिक मटेरियल है उसमें क्या होता है, क्रोमोसोम और हमारे डीएनए आरएनए, यही सारी चीज़ें हमारी डिपेंड करती हैं। और जो डीएनए की ये चीज़ें होती हैं ये हमारी क्या कहलाती है, एक हमारी न्यूक्लियोटाइड्स कहलाती है। सिंपल बात है। तो मान लो ये हमारी एक है यहाँ पर और ये हमारी किसी दूसरे की यहाँ पर है, ये ये हमारी दूसरे की है। सिंपल बात है, ये हमारे क्या है डीएनए के मतलब न्यूक्लियोटाइड्स, ये वाली चीज़ हमारी न्यूक्लियोटाइड्स कहलाती है। तो अब अगर ऐसा हो कि मान लो ये वाला हमारा यहाँ पे इनकम्प्लीट है इस तरह से और ये हमारा इस तरह बनना है, तो अब क्या हो कि अगर इसका एक हुटकर और इधर आ जाए तो ये हमारे क्या करेगा, नई तरह की जन्म प्रजाति बन जाएगी, क्योंकि क्या होगा यहाँ पर जेनेटिक क्या हो गया, चेंज हो गया। और अभी जो हाल फिलहाल में आपने कोरोना का काम देखा होगा तो कोरोना भी सेम इसी तरह अपने आप को रेप्लिकेट करता है और वो हमारी बॉडी में अपने आप की संख्या को बढ़ाता जाता है, बढ़ाता जाता है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा डेंजर हो जाता है बॉडी के लिए। तो सेम हमारा यही होता है। तो इस तरह क्या हो रहा है कि कोई दूसरा हमारे यहाँ जेनेटिक में चेंज होता जा रहा है और इस वजह से क्या होगा, हमारे जो नए जीन्स बनते हैं वो इसके हिसाब से बनने लगेंगे धीरे धीरे, और इसी तरह हमारी क्या हो जाती है, पूरी चेंज हो जाती है, इवेल्यूट हो जाती है, इसी को हम mutation बोलते हैं। तो पॉइंट mutation आप यहाँ समझ गए होंगे कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक न्यूक्लियोटाइड, कोई एक सिंगल न्यूक्लियोटाइड उठ के आया और वो किसी दूसरे न्यूक्लियोटाइड में जाके रिप्लेस हो गया। तो ये वाले जो हमारे टर्म्स होते हैं ये हमारे पॉइंट mutation कहलाती हैं। अब जैसे दो तरह से होता है, एक हमारा होता है ट्रांजिशन टाइप, एक हमारा होता है ट्रांसवर्जन टाइप। ट्रांजिशन टाइप में जैसे एग्जांपल समझो, one purine to another purine, यानी कि जैसे मान लो कि ये हमारी एक ए स्पीसीज है और ये हमारी एक बी स्पीसीज है, तो यहाँ से ये हमारा एक लग के आ गया तो ये रहेगा ए, इसके अंदर थोड़ा बहुत चेंज आएगा लेकिन ये रहेगा हमारा एक्चुअल में ए। तो ये हमारा हो गया ट्रांजिशन। अब ट्रांसवर्स समझ लो कि मान लो ये हमारा बी लग के आया और ये लगते लगते धीरे धीरे इसने ए को क्या किया, बी में कन्वर्ट ही कर दिया। तो ये वाले हमारे यहाँ क्या कहलाएंगे, ट्रांसवर्जन टाइप। एग्जाम्पल देखो तो प्यूरिन कन्वर्टेड इनटू पिरिमिडिन, ठीक है। तीसरा हमारे यहाँ आता है फ्रेम शिफ्ट mutation. तो इसमें क्या हो रहा है एक्चुअल में कि इसमें कि जो हमारे जीन्स वगैरह होते हैं उसमें जो डीएनए के जो न्यूक्लियोटाइड्स हैं उसमें या तो एक न्यूक्लियोटाइड हमारा बढ़ गया है या एक न्यूक्लियोटाइड हमारा कम हो गया है। यानी कि अगर हम सिंपल बोले तो इंसर्शन और डिलीटेशन दो टर्म हमारे यहाँ पर हो रहे हैं और इसके बेस पे हमारा जो mutation है वो हमारे यहाँ हो रहा है। जैसे मान लो ये चीज़ है तो या तो यहाँ पर एक कोई चीज़ आगे बढ़ गई है या कोई एक चीज़ यहाँ से हमारी डिलीट हो जाएगी, उसके बेस पर यहाँ पर जो mutation होगा ये टर्म हमारा यहाँ कहलाता है फ्रेम शिफ्ट mutation. अब एक टर्म और इसमें आता है जिसको हम यहाँ पर आर्टिफिशियल mutation नाम से जानते हैं। अब इसका मतलब क्या होता है कि in which mutation induce artificial, यानी कि यहाँ पर जैसे आपने एजेंट्स का नाम सुना था जो हमारे यहाँ म्यूटेशन म्यूटेशन यानी थे, तो इनकी मदद से हम यहाँ पर जो है mutation खुद करा रहे हैं, जानबूझकर करा रहे हैं, तो ये कंडीशन हमारी कहलाती है आर्टिफिशियल mutation वाली। अब किस किसी वजह से हम करा सकते हैं, तो फिजिकल कुछ हमारे एजेंट्स होते हैं, जैसे हमारी रेडिएशन की लाइट हो गई, यूवी रेज हो गई, एक्स रेज हो गई, आयोनाइजिंग रेडिएशन हो गई, और कुछ फिजिकल कंडीशन जैसे टेम्परेचर वगैरह चेंज करके हो जाती है।
फिर केमिकल की बात करें तो जैसे नाइट्रोजनस मस्टर्ड हो गया, फॉर्मेल्डिहाइड हो गया, या और भी हमारे कुछ केमिकल हो गए, तो ये हमारे क्या कर देते हैं, ये भी हमारे mutation करा देते हैं। तो ये हमारे यहाँ एग्जाम्पल्स हो गए। अब हम कुछ इसकी एप्लीकेशन समझे अगर, तो mutation हमारे क्या करता है, affect the chemical composition of medicinal plant. और ये क्या कर रहा है, जैसे हमारे जो प्लांट्स है उसकी जो केमिकल कंपोजिशन है ये ये चाहिए उस पूरे को ये बदल देता है, जो हमारे pharmacognosy में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी बात करें तो न्यू केमिकल वेराइटी फॉर्म करने में ये हेल्प कर रहा है, क्योंकि कोई चीज़ पहले थी इवेल्यूट होते होते बढ़ती चली गई। जैसे हम लोगों को ही देखो, हम लोग पहले कैसे थे सारे ह्यूमन, अब देखो अब एकदम बढ़िया हो गया, मशीन वगैरह, मतलब पॉसिबल से पॉसिबल चीज़ें यहाँ पर इम्पॉसिबल चीज़ों को भी पॉसिबल बना दिया है। तो ये सारी क्या है कि इवेल्यूएट होती चली गई, न्यू स्पीसीज बनती चली गई mutation के द्वारा, ठीक है। बाकी ये बात करें तो जो न्यू स्पीसीज बनेगी वो हमारी क्या होगी, रेजिस्टेंस टू डिजीज और फ्रस्ट। फ्रस्ट मतलब होता है जैसे व्हाइट स्पॉट्स पड़ जाते हैं बर्फ के जैसे, तो इन सबको क्या करेगा, डिसीज वगैरह के रेजिस्टेंस करेगा, ये चीज़ हमारी नई, ठीक है। बाकी बात करें तो जैसे अगर high yield of morphine by applying chemical opium, यानी कि अगर हम यहाँ ओपियम में ये इवेल्युएट और होती जाए तो इस म्यूटाजेंस के जरिए क्या कर सकते हैं कि मॉर्फिन और ज़्यादा हम यील्ड करा सकते हैं, यानी कि मॉर्फिन हमको मिला ओपियम से, तो अगर इसमें हम केमिकल म्यूटाजेंस का यूज़ करें तो हम और ज़्यादा इसमें मॉर्फिन ले सकते हैं, ठीक है। सिंपल आप ऐसे समझो, जैसे आप लोग हो, आप लोग का जो काम है सिंपल आप कर रहे हो, लेकिन अभी आपको कोई और एनर्जी ड्रिंक पिला दिया जाए या कुछ कुछ दवाइयाँ आपको लगा दी जाए तो आप और बढ़िया तरीके से काम करने लगोगे। तो वही यहाँ पर है कि ये केमिकल म्यूटाजेंस का यूज़ करके ये चीज़ हमारी क्या करती है, और ज़्यादा अपने आप को यूज़ करने लगती है, ठीक है। अब हम यहाँ पर समझते हैं hybridization, hybridization क्या होता है, कैसे होती है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको कुछ आप सिंपल टर्म में समझो, सिंपल जैसे मान लो कि एक हमारी स्पीसीज है ए, ठीक है, और एक हमारी डिफरेंट यानी कि एक अलग स्पीसीज है जो हमारी क्या है, बी है। अब क्या किया कि इन दोनों का आपस में क्या करा दिया, क्रॉसिंग करा दी, आप बोल सकते हैं रिप्रोडक्शन करा दी, इन दोनों का आपस में क्रॉसिंग करा दी, सिंपल क्रॉस बोल सकते हैं। तब क्या होगा, एक नई ही प्रजाति निकलेगी, एक नई ही चीज हमारी निकलेगी, और वो हमारी मान लो यहाँ पर निकल के आई है, सी निकल के आई है कुछ भी। तो ये चीज जो हमारी होगी ये हमारी कहलाती है हाइब्रिड। और इसमें क्या होगा, हमारी इसकी भी कुछ प्रॉपर्टीज होगी और इसकी भी प्रॉपर्टीज होंगी, और हो सकता है कि ये इन दोनों से ज़्यादा भी क्या हो, और ज़्यादा बढ़िया हो और ज़्यादा पोटेंट हो। तो ये वाला जो पूरा फिनोमिना है ये हमारा क्या कहलाता है, hybridization कहलाती है। और ये चीज़ हमारी होती है, ये हमारी पेरेंट सेल हो गई और एक नई ऑफ स्प्रिंग, ये इन दोनों के रिप्रोडक्शन के बाद जो ऑफ ऑफ स्प्रिंग यानी कि जो संतान बनी वो हमारी ये है, और इसको हम हाइब्रिड बोलते हैं। और ये पूरे जो फिनोमिना है, इस पूरे फिनोमिना को क्या बोलते हैं, hybridization बोलते हैं। और आजकल बहुत सारे प्लांट्स हैं, बहुत सारी चीज़ें जो हाइब्रिड आने लग गई हैं। आप लोगों ने देखा होगा, राइस देख लो, चावल देख लो, सब्जियां भी बहुत सारी ऐसी हाइब्रिड आ रही हैं जो काफ़ी ज़्यादा अच्छी भी होती हैं और थोड़ा सा कम प्राइस में भी वो हमको देखने को मिलती हैं। तो ये हमारी यहाँ hybridization कहलाती है। डेफिनेशन अगर देखें तो it is the process of interbreeding between individual of different, यानी कि दो डिफरेंट भी ली, उनके बीच में इंटरब्रीडिंग करा दी और जो रिजल्ट में एक नया कंपाउंड बना जिसको हम हाइब्रिड बोल रहे हैं, और जो पूरा फिनोमिना है इसको हम क्या बोलते हैं, hybridization बोलते हैं। ये मैंने यहाँ समझाया, जैसे मान लो ए है, ये बी है, यहाँ क्रॉस किया तो ये एक न्यू स्पीसीज फॉर्म हो गई जिसको हम हाइब्रिड बोलते हैं, और ये पूरा फिनोमिना हमारा hybridization कहलाता है। टाइप्स अगर हम देखें तो पहला हमारे यहाँ आता है इंट्रा वेरिएटल hybridization, मतलब यहाँ पर क्या है कि जो क्रॉसिंग हम करा रहे थे ए और बी के बीच में, ये दोनों क्या होंगी, एक सेम स्पीसीज, सेम वेराइटी की स्पीसीज होंगी, तो ये हमारे इंट्रा वेरिएटल कहलाती हैं, सेम वेराइटी।
दूसरी हमारी आती है इंटरवेरिएटल। तो ये हमारी क्या होंगी कि ये दो दोनों होंगे ए और बी, जिनके बीच हम ये क्रॉसिंग करा रहे हैं, रिप्रोडक्शन करा रहे हैं, ये दोनों अलग अलग वेराइटी के होंगे, तो एक अलग ही चीज़ हमारी यहाँ बनेगी, ये हमारे इंटरवेरिएटल हो गई। तीसरी हमारी होती है इंटर स्पेसिफिक। इसमें क्या होगी कि ये चीज़ें जो हमारी हैं दोनों की दोनों, ये हमारी डिफरेंट स्पीसीज की हैं, लेकिन जो इसके क्रोमोसोम और ये सारी चीज़ें होंगी ये हमारी क्या होंगी सेम, यानी कि हमारी सेम जीनस की हैं, लेकिन जो इसकी स्पीसीज है वो हमारी डिफरेंट है। सिंपल समझ लो, एक ही करके तो अलग अलग लोग यहाँ पर ले लिए, मतलब कोई भी एक तरह, एक ही तरह के, एक मतलब प्रजाति सेम है लेकिन स्पीसीज दोनों के दोनों अलग अलग हैं, और इन दोनों के द्वारा जब यहाँ पे ये कराई जा रही है तो एक नई चीज़ यहाँ पर डेवलप हो रही है, न्यू स्पीसीज, ठीक है, ये सिंपल है। अब कई बार क्या है इसकी एक मतलब प्रोसीजर आ जाता है कि सबसे पहले हम कैसे hybridization करेंगे, क्या करेंगे, कैसे। तो सिंपल समझो कि सबसे पहले सिलेक्ट करते हैं पेरेंट सेल को, यानी कि कौन दो हमको सेल चाहिए, एक ए चाहिए एक बी, तो दोनों को यहाँ सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर फ्लावर के रूप में एग्जाम्पल लेके बताया है। दूसरा हमारा इसमें टर्म होता है इमेस्क्यूलेशन। तो इमास्क्यूलेशन में क्या करते हैं, तो ये समझो कि ये हमारा एक फीमेल फ्लावर है, ये हमारा मेल फ्लावर है। तो यहाँ पर कुछ पोलेंस होते हैं, आपको पता है इसमें पोलन जर्मिनेशन यानी कि ऐसे पोलन एक दूसरे पर उड़ के जाके लगते हैं और तब ये रिप्रोडक्शन में होती है। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करते हैं, जैसे फीमेल हमको नई स्पीसीज बनानी है, सबसे पहले हम इसके जो जो पोलन्स होते हैं इन सबको क्या कर देते हैं, हटा देते हैं, पूरा ऊपर से हटा दिया एकदम, और फिर इसको क्या कर देते हैं, मतलब पैक्ड कर देते हैं। यानी कि यहाँ पर हमने ये इमेस्क्यूलेशन क्या हो गया, यहाँ से जितने भी पोलन ग्रेन्स हैं इन सबको हम हटा के एकदम साफ कर देते हैं। तीसरा इसमें आता है बैगिंग। बैगिंग क्या करते हैं, फिर इसके ऊपर एक प्लास्टिक या कुछ भी लगा देते हैं, जिससे कोई और यानी कि किसी और प्लांट वगैरह के स्पीसीज इस पर जाके अटैच ना हो जाए, तब तक हम इसमें मतलब रिएक्शन ना कराएं तथा और कोई आगे इस पर ना बैठ जाए, तो इसको हम बैगिंग कर देते हैं। तीसरा फिर इसमें टर्म आता है यहाँ पर टैगिंग। टैगिंग मतलब क्या है कि अब यहाँ पर एक हम ऐसा पैच लगा देते हैं और उसके ऊपर इन्फॉर्मेशन लिख देते हैं कि कौन सा प्लांट है, कैसा है, किसके साथ करा रहे हैं, क्या क्या इन्फॉर्मेशन है, नाम, प्लांट, प्रजाति, स्पीसीज, यानी कि सारा कुछ, क्योंकि फिर तो याद ही नहीं रहेगा किसमें क्या था कैसे सारा, तो इसकी डिटेल से सारा कुछ हम इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर लिख देते हैं। फिर हमारी यहाँ पर आती है क्रॉसिंग, यानी कि अब जो है हम ये वाला मेल है इसके यानी कि कोई डिफरेंट स्पीसीज का है, उस मेल को हम यहाँ उठाएंगे और उठा के फिर हम इसमें यहाँ पर बैग में थोड़ा सा तीन चार एम एम शेयर करके उसमें यहाँ अंदर डाल देते हैं और फिर इसको हम दोबारा फिर से पैक कर देते हैं, जिससे इसमें कोई और चीज़ हमारी आके कॉन्ट्रैक्शन ना हो पाए और चीज़ आके मिल ना पाए। तो इस तरह हम इसको फिर अगेन यहाँ पर पैक कर देते हैं। उसके बाद हम वेट करते हैं, जब इसके ये डेवलप हो जाता है सीड, फिर इन सीड्स को लेके या तो हम डायरेक्टली लगा देंगे ज़मीन में या इसका हम यूज़ कर सकते हैं किसी भी, यानी कि फिर एक नई प्रजाति हमारी जन्म हो जाती है। तो इसी पूरे को हम यहाँ बोलते हैं hybridization. और जो यहाँ पर बाद में हाइब्रिड होने के बाद जो यहाँ आपको प्रोडक्ट मिलेगा, सीड्स मिलेंगे, वो हमारे क्या होंगे, हाइब्रिड कहलाएंगे। अगर एप्लीकेशन देखें तो सबसे ज़्यादा इसका यूज़ कहाँ होता है, क्रॉप इंप्रूवमेंट में होता है यूज़ इसका। फिर बात करें तो गुड क्वालिटी ऑफ प्लांट्स लेने में यूज़ होता है। बाकी यहाँ बात करें अगर तो बेटर डिसीज, यानी कि अब जो यहाँ फॉर्म होगा वो डिसीज रेजिस्टेंस फॉर्म होगा। हर्बिसाइड्स मतलब आई साइड्स मतलब रोकना, इनहिबिट करना, हर्बिसाइड्स होगा, और बहुत सारी क्वालिटी वाले कंटेंट यहाँ होते हैं। बाकी बात करें तो ये हमारा क्या करेगा, साइटो, यानी कि जो हमें प्लांट्स के द्वारा जो हमें केमिकल या कंपाउंड हम बनाते हैं उस चीज़ को भी हमारा क्या कर देता है, इन्हांस कर देता है। जैसे एग्जाम्पल अगर मैं बताऊँ तो सिंचोना सिनो और ये वाला सिंचोना रेड गैनिया, अगर इन दोनों की hybridization कराएं तो जो हमारा इसमें से एक जो क्यूनिन फॉर्म होता है इसकी अमाउंट और ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। बाकी यहाँ ये मैंने डेफिनेशन फिर से लिख दिया, आप यहाँ जाके देख सकते हैं। अब हमारा एक लास्ट टर्म यहाँ पर आता है जिसका नाम है Conservation of Medicinal Plant. तो इसको हम एक टर्म समझ लेते हैं। अब अगर ये वाला टॉपिक हमारा यहाँ पर दिया है कंजर्वेशन, इसका मतलब क्या है कि भाई प्रॉब्लम तो है, क्योंकि medicinal plants को हमें कंजर्व क्यों करना है, क्योंकि मेडिसिनल प्लांट धीरे धीरे हमारे क्या होते जा रहे हैं, खत्म होते जा रहे हैं, कम। इसका सबसे ज़्यादा बड़ा रीजन क्या है, एक्सेसिव यूज बाय ह्यूमन, यानी कि हम दवाओं का, प्लांट्स का बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं और लोग जंगलों को काटते जा रहे हैं, उसी वजह से प्लांट्स कम हो रहे हैं। बाकी ओवर एक्सप्लोइटेशन बहुत ज़्यादा, मतलब केमिकल सब्सटेंस हो गए हैं, नेचर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है, गैसेस आ गई हैं तरह तरह की, ये सब क्या करिए हमारे प्लांट्स को ख़त्म कर रही हैं। बाकी कुछ कीड़े लग जाना, फंजाई लग जाना, डिसीज हो जाना, अब इन सब प्लांट्स के हमेशा केयर के लिए लोग हैं नहीं, तो ये सब प्रॉब्लम की वजह से क्या हो रहा है, हमारे ये मेडिसिनल प्लांट धीरे धीरे कम हो रहे हैं, ठीक है। तो इसका सबसे बड़ा हमको क्या करना पड़ेगा कि हमको कंजर्व करना पड़ेगा। कैसे, प्रिवेंटिंग डैमेज, उसको डैमेज होने से बचाना पड़ेगा। बाकी उसका जो कल्चर लॉस हो रहा है, पूरी पूरी प्रजाति लॉस हो रही है, उन चीज़ों को हमें जो है बचाना पड़ेगा। यही हमारा इसका सबसे बड़ा प्रॉफिट होगा Conservation of Medicinal Plant का। सिंपल बात है यहाँ पर, और एक दो बातें आप यहाँ पर स्टडी कर लेना कैसे है क्या है। बाकी बात करें तो दो मेथड से हम इसको बचा सकते हैं, एक हमारा होता है इन सीटू कंजर्वेशन और दूसरा हमारा होता है एक्स सीटू कंजर्वेशन। अब इन सीटू में क्या होता है यहाँ पर कि जैसे मान लो कि आप एग्जाम्पल समझो कि जैसे साउथ की मूवी सबने देखी होगी, तो साउथ की मूवी मान लो कि कोई हमारा एक हीरो है यहाँ पर, और हीरो का क्या है, गांव उजड़ रहा है, गांव क्या उसका जो गांव है उसके खेत हैं सारे काटे जा रहे हैं, वहाँ पर फैक्ट्री वगैरह लगाई जा रही है। अब हीरो का दोस्त आ गया, वो समझ लो आप महासी मूवी की तरह बहुत ही अमीर आ गया। तो अब उसके पास दो दो मतलब यहाँ पर वो है चीज़ बचाने के लिए, एक हमारा इंसीटो, एक हमारा एक्सीटो। इन सीटो हमारा क्या है कि जैसे ये दोस्त हमारा जाएगा यहाँ पर, और जो यहाँ की इसकी प्रॉब्लम होगी इस दोस्त को, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करके उस दोस्त को वहीं पर मतलब बचाएगा, ऐसा नहीं है वहीं पर बचाएगा। तो ये हमारा इंसीटो हो गया, यानी कि यहाँ पर इतना समझो कि जो हमारे मेडिसिनल प्लांट है, जो जिस जगह पे प्रेजेंट है, जो जिस इन्वायरमेंट में प्रेजेंट है, उनको वहीं पर जाएंगे और वहीं पर उनको जो जो चाहिए, उसका जो इन्वायरमेंट में जो जो प्रॉब्लम है उन सबकी वहाँ सॉल्व करेंगे और वहीं पर उसकी जो है ग्रोथ को बढ़ाएंगे। तो ये हमारा होता है इंसीटो। यहाँ पर हीरो जाएगा, जो मतलब ज़मीन की प्रॉब्लम होगी, गुंडे वगैरह, तो वहीं वहीं झगड़ेगा लड़ेगा और उसके गाँव को, पूरे के पूरे गाँव को बचाएगा। ये हमारा क्या हो गया, इंसीटो हो गया। दूसरा हमारा आता है एक्सीटो। अब एक्सीटो में क्या हो रहा है कि वो गया यहाँ पर दोस्त और उसने क्या किया, अपने दोस्त को यहाँ से उठाया और अपने साथ ले आया। सिंपल सा फंडा है, कितना ज़्यादा ईजी था ना। तो ये हमारा होता है एक्सीटो कि यहाँ पर हम क्या करते हैं, जो मेडिसिनल प्लांट हैं तो उस मेडिसिनल प्लांट को हम ले आएंगे, या उस मेडिसिनल प्लांट के जो पार्ट्स होते हैं, प्लांट्स के सीड हो गए और बीज हो गए, पोलन्स हो गए, वेजिटेटिव कुछ का पार्ट हो गया, टिश्यू कल्चर हो गया, कुछ भी मतलब टिश्यूज हो गए उसके कल्चर, तो इसकी मदद से हम क्या करते हैं, उन प्लांट के पार्ट को उसको ले आएंगे कहीं और, और उसको जाके जहाँ पर सारी चीज़ें अच्छी हो वहाँ पे जाके किसी नर्सरी में या कहीं और जाके लगा देते हैं और वहाँ जाके वो प्लांट फिर से ग्रोथ करने लगता है। तो इस तरह दो हमारे होते हैं। इन सीटो आप समझ गए होंगे, वहीं पर जाके जहाँ पे प्लांट्स है उसी जगह जाके उसके जो एनवायरनमेंट है उसको ठीक कर देंगे कि भाई अब वो वहाँ पर ग्रोथ कर सकता है। और जो एक्सीटो है वहाँ पर क्या करें, हम उस प्लांट को ले आए और उसको दूसरी जगह जाके हमने लगा दिया। तो दो हमारे पास यहाँ पर मेथड होते हैं। अब जो इन सीटो वाला होता है ये हमारा थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो जाता है। एक्सपेंसिव आप सिंपल समझो, हीरो यहाँ गया, अब अगर इसके खेत वगैरह सब उठ रहे होंगे तो सबका रुपया देगा वो, गुंडों से लड़ेगा, तो थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो गया। अब एक्स सीटो हमारा सिंपल है, क्या उसने भाई इस अपने दोस्त को लिया और साथ में ले आया, चला गया, तो ये हमारा क्या हो गया, एक्स सीट हो गया। तो वही हमारे यहाँ पे चीज़ें सिंपल पाई जाती हैं। अब एक्स सीटो जो हमारा मेथड है, इसके लिए हमारे कुछ और भी मेथड दिए हैं जो इसको कंजर्व करते हैं। जैसे हमारा पहला है क्रायो प्रिजर्वेशन, दूसरा हमारा है कोल्ड प्रिजर्वेशन, तीसरा हमारा है low pressure and low oxygen storage, और फिर हमारे यहाँ पर आते हैं gene bank, seed bank, tissue culture technique. तो ये हमारी कुछ चीज़ें हैं जो हमारी इसमें यूज़ होती हैं। पहले हम समझते हैं क्रायो प्रिजर्वेशन। इसमें क्या है, फ्रीज प्रिजर्वेशन है, यानी कि यहाँ पर जो हम यहाँ पर सीड, पोलन, टिश्यू, एम्ब्रियो ये हम जो लेकर आए हैं ना, इसको हम एक सौ माइनस एक सौ छियानवे डिग्री टेम्परेचर पर लिक्विड नाइट्रोजन को रख देते हैं और वहाँ पर वो सेफ रहते हैं, और फिर हम उनको जाके कहीं और लगा देते हैं और फिर वो अपना काम अच्छे से करते हैं। दूसरा हमारा यहाँ पर आता है कोल्ड प्रिजर्वेशन। इसमें क्या करते हैं हम, जो हमारे प्लांट्स वगैरह हैं इसको हम एक से नौ डिग्री के बीच में यहाँ पर रख देते हैं सामान को, और ये थोड़ा सा हमें सस्ता भी पड़ जाता है उसके मुकाबले, और फिर यहाँ पर जहाँ पे जरूरत होती है वहाँ पे जाके उन प्लांट को लगा देते हैं, वो वहाँ ग्रोथ करने लगते हैं। तीसरा हमारा टिश्यू कल्चर टेक्निक है, ये इसके ऊपर हमारा नेक्स्ट जो थर्ड यूनिट है वो हमारी टोटल इसी के ऊपर है, प्लांट टिश्यू कल्चर के ऊपर। तो वहाँ पर हम सारा कुछ यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। ये भी हमारा काफ़ी एफिशिएंट है, एक अलग सा हम इन्वायरमेंट बना देते हैं, वहाँ पर सारे कुछ हमारी ग्रोथ कर जाती है। फिर हमारी जीन और सीड बैंक आती है, हमारी बैंक है, इनमें सारी चीज़ें हम बहुत ही ज़्यादा सुरक्षित तरीके से रख देते हैं जो हमारे आगे काम आती हैं। फिर हमारा लो प्रेशर लो ऑक्सीजन वाला आता है। इसमें लो प्रेशर स्टोरेज में क्या करते हैं, हम आसपास के एनवायरनमेंट का जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है उसको थोड़ा सा कम कर देते हैं, जिसकी वजह से इसका प्रेशर कम करने की जरूरत नहीं पड़ती और हमारे अच्छे से रह लेते हैं। लो ऑक्सीजन स्टोरेज में क्या करते हैं, ऑक्सीजन की लेवल थोड़ी सी रिड्यूस कर देंगे और एटमॉस्फेरिक प्रेशर को भी थोड़ा सा मेंटेन कर देंगे, और वहाँ पर एक इनर्ट पूरा का एनवायरनमेंट बना देते हैं, और वहाँ पर जाके आ, मतलब हम जो भी प्लांट रखेंगे वो वहाँ जाके सुरक्षित रहेंगे। तो I hope आप लोग सारा कुछ समझ गए होंगे। I know video थोड़ी सी लेंदी हो गई है, लेकिन अब हमारी यूनिट कंप्लीट हो गई है और ये जो हमारे नोट्स हैं ये बहुत जल्दी वेबसाइट पे अपलोड कर दिए जाएंगे, आप वहाँ से जाके इनको डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी, क्या लगा, सारा कुछ आप कमेंट्स में जरूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक friend thank you, take care, आप सभी लोग अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय।